आज की इस क्लास में दोस्तों मैं आपको practice कराने वाला हूँ मोस्ट इंपोर्टेंट prepositions की, और वो क्या-क्या है, कौन-कौन सी है, चलिए देखते हैं। जैसे सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ by. अब by के साथ आप वर्ब के साथ आईएनजी लगा सकते हैं, इसको इस तरह से कुछ भी काम करके, जैसे मैंने कहा खाना खाकर by ईटिंग फूड, गाना गाकर by सिंगिंग सॉन्ग। अगला जो preposition आज हम practice करेंगे वो रहेगा while. While के साथ भी आप वर्ब के साथ आईएनजी लगाएंगे। इसी के साथ जब इसकी हिंदी करेंगे तो कुछ काम करते करते, जब भी आप हिंदी में दो शब्द एक साथ यूज करते हैं वहां while लगाइए, जाते जाते, बोलते बोलते, लिखते लिखते, while writing, while coming, while speaking, ये हुआ while का कॉन्सेप्ट। इसी के साथ अगर हम देखें तो before क्या आज मैं आपको practice कराने वाला हूं, इसके साथ भी आप आईएनजी फॉर्म यूज करेंगे। एक आप पढ़ेंगे after, जिसके साथ आप आईएनजी फॉर्म का यूज करेंगे। इसके बाद आप लोग देखेंगे for, for के साथ भी आईएनजी का यूज करिए। और अंत में मैं आपको बताऊंगा to, to का जो यूज होता है कुछ थोड़ा सा अलग है, यहां पर हम we four का ना यूज करके we one का यूज करते हैं। तो आज की इस क्लास में मैं आपको practice कराने वाला हूं इन सभी prepositions के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सेंटेंस होगा खाना खाकर, by ईटिंग फूड, खाना खाते खाते while ईटिंग फूड, खाना खाने के पहले before ईटिंग फूड, खाना खाने के बाद after ईटिंग फूड, खाना खाने के लिए क्या है, खाना खाने के लिए, तो वहां पर आप क्या लगाएंगे, for ईटिंग फूड या फिर to ईट फूड। दौड़ने के लिए, एक सेंटेंस है दौड़ने के लिए आप क्या कहेंगे, for रनिंग कह सकते हैं, to रन आप लोग कह सकते हैं। रनिंग करके, दौड़कर, by रनिंग, दौड़ते दौड़ते while रनिंग, दौड़ने के पहले before रनिंग, दौड़ने के बाद after रनिंग। ऑलराइट, यही आज का practice रहेगा। sentences बनाने के लिए बनाओ, sentences बनाने के लिए आप लोग कहेंगे for मेकिंग sentences. sentences बनाने के बाद आपको कहना होगा after मेकिंग sentences. sentences बनाने के पहले क्या कहेंगे आप, before मेकिंग sentences. sentences बनाते बनाते while मेकिंग sentences, बाइक चलाते चलाते while राइडिंग बाइक, बाइक चलाकर, बाइक चलाकर, तो वहां पर आप कहेंगे by riding bike, by riding bike. Bike चलाने के पहले before राइडिंग बाइक, बाइक चलाने के बाद after राइडिंग बाइक, बाइक चलाने के लिए for राइडिंग बाइक। यहां मैं आपको कुछ समझाने वाला नहीं, सिर्फ और सिर्फ होगी practice. वीडियो बनाने के लिए, वीडियो को शूट करने के लिए for shooting the video, video shoot करने के बाद after शूटिंग द वीडियो, आपसे मिलने के बाद after मीटिंग यू, आपसे मिलने के पहले, कम ऑन थोड़ा स्पीड से बनाएंगे, ठीक है, आपसे मिलने के पहले before मीटिंग यू, आपसे मिलकर, आपसे मिलकर by meeting you I am very happy, मैं काफी खुश हूं। अगर मैंने कहा कि आपसे मिलते मिलते while मीटिंग यू, जाते जाते while गोइंग, बाइक चलाते चलाते while राइडिंग बाइक, ठीक है, बाइक चलाने के पहले before राइडिंग बाइक, बाइक चलाने के बाद, कम ऑन बनाते चलिए, बाइक चलाने के बाद after राइडिंग बाइक, बाइक चलाने के लिए for राइडिंग बाइक, इस जॉब को प्राप्त करने के लिए for हैविंग या for टेकिंग दिस जॉब, इस जॉब को, अ, लेने के पहले before ज्वाइनिंग दिस जॉब या before ज्वाइनिंग दिस कंपनी, इस कंपनी को ज्वाइन करने के पहले, इस कंपनी को ज्वाइन करने के बाद after ज्वाइनिंग दिस कंपनी।
इस कंपनी को ज्वाइन करके, by joining this company. English सीख कर, by learning English. English सीखते सीखते, while लर्निंग English. English सीखने के पहले, before लर्निंग English. English सीखने के बाद, after लर्निंग English. English सीखने के लिए, for learning English, to learn English. दौड़ने के लिए, for रनिंग, दौड़कर, by रनिंग, दौड़ते दौड़ते, while रनिंग, दौड़ने के पहले, before रनिंग, दौड़ने के बाद, after रनिंग। तो दोस्तों जितने भी sentences आप सुन रहे हैं सारे सारे ऐसे हैं जो आज से आप आपकी स्पीकिंग में यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा सेंटेंस बनाने के लिए, आप उधर ना देख के मुझे देखिए और सेंटेंस बनाइए। मैंने कहा सेंटेंस बनाने के लिए, for मेकिंग sentences, sentences बनाते बनाते, sentences बनाते बनाते, while मेकिंग sentences, sentences बनाकर, sentences बनाकर, by मेकिंग sentences, sentences बनाने के पहले, before मेकिंग sentences, sentences बनाने के बाद, after मेकिंग sentences. खाना बनाने के पहले, before कुकिंग फूड, खाना बनाकर, by कुकिंग फूड। जैसे मैंने कहा मैं टीवी देखकर आपसे या आपके घर पर आऊँगा, मैं जो प्रोग्राम चल रहा है टीवी देखकर ही मैं आऊँगा, by watching TV I will come. Mobile, अ, जैसे टीवी देखते देखते मैं खाना खाता हूँ, टीवी देखते देखते। अब जैसे अभी हम शॉर्ट sentences देख रहे थे, अब आप वो sentences देख रहे हैं जो यूज़ किया जा सकता है। जैसे आपने कहा कि टीवी देखते देखते मैं खाना खाता हूँ, while watching TV I eat food. खाना खाने के पहले हमें हाथ धोने चाहिए, we should wash our hands before eating food. खाना खाने के बाद भी करना चाहिए, we should do also after eating food. खाना खाने के लिए for eating food we need to be at home, हमें घर पर रहने की जरूरत है। तो ये sentences आप बना सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि, अ, english सीख कर मैं एक अच्छी जॉब करूंगा, okay, I will do a good job by learning English. English सीखते सीखते मैंने बहुत सारी चीज़ें जानी, While learning English, I knew, I came to know a lot of things. I came to know a lot of things. ठीक है, English सीखने के पहले, before learning English, uh, English सीखने के बाद, after learning English, I am feeling confident. ठीक है, तो आप दोस्तों इसी तरह के कई सारे sentences पर बेस्ड में और इसी तरह से शॉर्ट practice सेशन लेते आओ, ले, लेकर आता रहूंगा। तब तक के लिए बाय बाय, have a nice day.